हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ईंधन और ईंधन के प्रकार। ध्यान में रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है कि ईंधन क्या है, ईंधन की परिभाषा क्या होती है, indhan kise kahate hain, ईंधन का क्या मतलब होता है, ईंधन से आप क्या समझते हैं। तो आप बिल्कुल डरिएगा नहीं, आज मैं जो कुछ भी बताऊंगा वही लिखकर आपको आ जाना है, आसानी से नंबर आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं ईंधन, जिसे इंग्लिश में कहते हैं फ्यूल। मैंने लिखा है कि वह पदार्थ जो जलने पर ऊष्मा तथा प्रकाश देता हो उसे ईंधन कहा जाता है। जैसे में लकड़ी हो गया, पेट्रोल हो गया, मिट्टी का तेल हो गया यानी केरोसिन तेल हो गया, कोयला, गोबर, कोक, डीजल, चारकोल, ये सभी को आप जलाइएगा ना तो ये सब ऊष्मा और प्रकाश देंगे। ऊष्मा और प्रकाश कहने का मतलब ये कि ऊष्मा यानी गर्मी देंगे। आप ऐसे सोचिए ना, जब खाना बनता है तो वहाँ पर गर्मी भी, गर्मी भी लगता है और वहाँ पर इंजोरा भी होता है, यानी अंधरिया से इंजोरिया भी होता है। अगर आप रात में खाना बनाइएगा तो आसानी से आपको पता लग जाएगा कि रात में इंजोरिया भी होता है और वहाँ पर धाह भी लगता है, यानी गर्मी भी बिकता है। तो जिस भी पदार्थ को आप जलाइएगा तो ऊष्मा और प्रकाश देगा ही देगा, तो वो आपको क्या कहलाएगा, ईंधन कहलाएगा। ठीक है, तो ईंधन की परिभाषा सिंपल है कि वह पदार्थ जिसको जलाने पर ऊष्मा तथा प्रकाश देता हो, बस वही कहलाता है ईंधन। ओके, आई होप इसे आप समझ गए होंगे। तो चलिए अब समझ लेते हैं ईंधन के प्रकार। ईंधन के प्रकार यानी टाइप ऑफ फ्यूल। गाइस, उत्पत्ति के आधार पर ईंधन दो प्रकार के हैं। पहला आ जाता है प्राकृतिक ईंधन, जिसे हम प्राथमिक ईंधन भी कहते हैं, और दूसरा होता है मानव निर्मित ईंधन, जिसे हम द्वितीयक ईंधन भी कहते हैं, या इसे मानव इसे शोधित ईंधन भी कहते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। चलिए अब समझते हैं कि प्राकृतिक indhan kise kahate hain. ठीक है, प्राकृतिक ईंधन जिसे इंग्लिश में कहते हैं नेचुरल फ्यूल। लिखा हुआ है कि वैसे ईंधन जिसको किसी ने नहीं बनाया हो उसे प्राकृतिक ईंधन कहते हैं। जैसे में देखिए लकड़ी हो गया, कोयला हो गया, तेल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, डीजल इत्यादि। ये सभी के सभी क्या है, ये प्राकृतिक ईंधन है। ठीक है, इन सभी चीज़ों को किसी ने नहीं बनाया है, इसलिए हम इनको क्या कहते हैं, प्राकृतिक ईंधन। ठीक है, और हाँ, प्राकृतिक ईंधन को प्राथमिक ईंधन भी कहते हैं, इसलिए आपको डरना नहीं है। ठीक है, तो आई होप यह भी आप समझ गए होंगे। चलिए समझते हैं मानव निर्मित ईंधन।
मानव निर्मित ईंधन यानी मैन मेड फ्यूल। तो आसानी से मैंने लिखा है कि वैसे ईंधन जिसको मानव ने खुद बनाया हो उसे मानव निर्मित ईंधन कहते हैं। जैसे में देख सकते हैं चारकोल, कोक, रसोई गैस, ये सभी के सभी क्या हैं, ये मानव निर्मित ईंधन है यानी द्वितीयक ईंधन है, इसको लोगों ने बनाया है, ठीक है। तो आसानी से यह भी आपको क्लियरली आ गया होगा। चलिए और अब हम समझ लेते हैं कि भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधन कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर एक एक चीज़ को आप गौर से देखिएगा। ईंधन के प्रकार, ईंधन के, ईंधन को उनके भौतिक अवस्था के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। तो पहला यहाँ पर देखिए हो जाता है ठोस ईंधन, और दूसरा होता है द्रव ईंधन, और तीसरा हो जाता है गैसीय ईंधन। तो ठोस ईंधन में देख सकते हैं लकड़ी आ जाता है, कोयला आ जाता है, पाराफिन मोम आ जाता है, गोबर के उपले आ जाता है, कृषि अपशिष्ट आदि, ये सभी के सभी क्या आ जाते हैं, ठोस ईंधन में आ जाते हैं, ठीक है। और द्रव ईंधन किरोसिन तेल आ जाता है, पेट्रोल आ जाता है, डीजल आ जाता है, ठीक है। तो यह भी समझ के होंगे। और आगे है गैसीय ईंधन। तो गैसीय ईंधन में आ जाता है जल gas, producer gas, coal gas, कोयला गैस, प्राकृतिक गैस, ये सभी के सभी क्या आ जाते हैं गैसीय ईंधन में। तो I hope यह भी आप क्लियरली समझ गए होंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो में कुछ भी चीज़ अगर आपको इंटरेस्ट लगा हो तो यार लाइक कर देना, और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।